हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज आपका अपना भाई Farhan khan आपके लिए वीडियो बना रहा है। ये बताएगा कि नीट यूजी में आपका कितना percentile पर कितना मार्क्स रहता है, क्योंकि बहुत सारे कॉलेज में है ना वो मर, वो percentile के बे, बेस पर वो कट ऑफ निकालते हैं कि इस कॉलेज में इतनी percentile तक मिला है, इस कॉलेज में इतनी percentile तक मिला है। तो मैं आपको बताऊंगा ये percentile क्या है और कितने मार्क्स पर कितनी percentile रहेगी और कितनी percentile पर कितनी रैंक रहेगी। मैं ये सारा आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहेगी अगर आपने इस साल नीट यूजी दिया है तो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, जिससे कि मैं काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचे। तो मैं स्टार्ट करता हूं। देखिएगा ये जो percentile है, ये percentile का कोई कोटा नहीं होता, ये डायरेक्ट सी आर एल मतलब कॉमन रैंक लिस्ट के बेस पर होती है। ठीक है, माना कि आपके मार्क्स आ रहे हैं, एक मिनट मैं बताता हूँ। अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं 697 तो आपकी percentile बन, बनेगी 99.99। ठीक है, ये एक्यूरेट डेटा है, मतलब इतनी ही बनेगी, लगभग इतनी रहेगी। अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं 695 तो देख लीजिएगा ये कितनी डिजिट, सिक्स डिजिट तक, सिक्स डिजिट तक जाता है, तो आपकी percentile रहेगी 99.999725। अब हम बात करेंगे अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं 692 तो आपकी percentile बनेगी 99.999633। ठीक है, इसी तरीके से आप देख सकते हैं अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं 691 तो देखिएगा आपके percentile जो आपकी आएगी वो 99.999358। अगर आपके मार्क्स 690 आ रहे हैं तो देख लिया ये बनेगी, 686 आ रहे हैं तो आपकी ये बनेगी, और अगर आपके 685 आ रहे हैं तो देखिए ये percentile होगी, छः सौ चौरासी आ रहे हैं तो ये percentile होगी, और अगर आपके 99.99827 percentile आ रही तो उसके लिए आपको 63 मार्क्स लाना पड़ेंगे। ठीक है, और अगर आपके 63 मार्क्स, 683 मार्क्स आ रहे हैं तो ये percentile रहेगा आपका। 69 मार्क्स आ रहे हैं, 682 मार्क्स आ रहे हैं तो ये percentile रहेगा आपका, और अगर 681 आ रहे हैं तो ये percentile रहेगा। चलो हम बात करेंगे, देखिएगा अगर आपके मार्क्स 600 प्लस आ रहे हैं, कितने, अगर आपके मार्क्स 600 प्लस आ रहे हैं तो आपकी percentile, अगर आपके मार्क्स 600 आ रहे हैं तो आपकी percentile 97 प्लस बनेगी। ये आप हिसाब मोटा-मोटा जान लीजिएगा। ठीक है, अगर मार्क्स आपके 90 वो 600 प्लस आ रहे हैं तो आपकी percentile 97 प्लस बनने वाली है, ठीक है। वहीं अगर आपकी बात की जाए, अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं पाँच सौ मार्क्स आ रहे हैं, जैसे कि माना कि आपके पाँच सौ मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है, इसमें जो आपकी परसेंटाइल बनने वाली है वो बनने वाली है ninety, eighty eight, eighty eight से नाइन्टी परसेंटाइल रहेगी, ठीक है। वहीं आपकी अगर बात की जाए, अब सीधा आ जाते हैं हम, अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं माना कि तीन सौ, ठीक है, तो आपकी परसेंटाइल बनने वाली है सिक्सटी के अराउंड। ये तो रहा आपका क्राइटेरिया। अब हम बात करेंगे कि ये जो आपकी जो ये दिया हुआ है कि परसेंटाइल क्या है, माना कि आपकी परसेंटाइल आई हुई है नाइन्टी सेवन परसेंटाइल आई है, तो इसका मतलब ये हुआ जितने बच्चे अपियर्ड हुए हैं उनमें से तीन परसेंट बच्चों से आप आगे हैं, ठीक है। सपोज जैसा कि माना दस लाख बच्चे बैठे हैं, ठीक है, अगर माना दस लाख बच्चे बैठे हैं, आपकी आ रही है नाइन्टी सेवन परसेंटाइल, तो इसका मतलब ये हुआ आपकी जो रैंक हुई वो लगभग तीस हज़ार हो गई, थर्टी के, ठीक है। मतलब एक मोटा मोटा हिसाब मैंने बताया है, मतलब इतने बच्चे नहीं, लगभग बारह तेरह लाख बच्चे बैठे हैं, वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। इसका मतलब यही होता है कि अगर नाइन्टी सेवन परसेंटाइल आई है तो आपके, आप तीन परसेंट बच्चों से आगे हैं, ठीक है। इसी तरीके से आपकी माना कि हमने मान लिया कि आपकी नाइन्टी परसेंटाइल है, ठीक है, तो अगर नाइन्टी परसेंटाइल है वो माना दस हज़ार बच्चे बैठे हैं, नहीं दस हज़ार रहने दो, नाइन्टी, नाइन्टी परसेंटाइल है और आपकी कितने बच्चे बैठे हैं, तेरह लाख, तेरह लाख बच्चे बैठे हैं, ठीक है, तेरह लाख बच्चे बैठे हैं, तो आपकी परसेंटाइल क्या रहने वाली है, आपकी परसेंटाइल रहने वाली है एक लाख तीस हज़ार, ठीक है। अगर नाइन्टी परसेंटाइल आ रही है और तेरह, तेरह लाख बच्चे बैठे हैं तो आपकी एक लाख तीस आ जाएगी, ठीक है। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों की परसेंटाइल अच्छी आएगी। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।